दोस्तों, प्रेग्नेंसी से पहले, इस दौरान और प्रेग्नेंसी के बाद भी महिलाओं के लिए कई सारी कॉम्प्लिकेशंस आती है। ये कॉम्प्लिकेशन सिर्फ फिजिकल ही नहीं होती बल्कि psychological भी होती है, जो मां या बच्चे किसी के भी हेल्थ को अफेक्ट करती है। ऐसे में जरूरी ये है कि आप अपने प्रेग्नेंसी के दौरान स्वास्थ्य से जुड़ी तमाम स्थितियों का ख्याल रखें और इससे जुड़े कोई भी संकेत को ignore ना करें। हालांकि प्रेग्नेंसी की शुरुआती समस्याएं की बात करें तो इनमें bleeding, abortion और कुछ other serious problem शामिल है। इसके अलावा भी प्रेग्नेंसी की कई ऐसी आम समस्याएं जो हर महिला अनुभव करती है। तो आइए डिटेल में जानते हैं प्रेग्नेंसी से जुड़ी कुछ मेन कॉम्प्लिकेशंस के बारे में। दोस्तों, कुछ फीमेल को प्रेग्नेंसी के शुरुआती दिनों में bleeding की शिकायत होती है, जो कि नॉर्मल बात है। इसे इम्प्लांटेशनल bleeding भी कहा जाता है। अगर प्रेग्नेंट वुमेन को खासतौर पर प्रेग्नेंसी के आखिरी दिनों में बहुत ज्यादा bleeding हो रही है तो इसे हल्के में ना लें। जिन वुमेन में प्लेसेंटा गलत जगह पर होता है उनमें इस तरह की bleeding का खतरा अधिक होता है। ये माँ और बच्चे दोनों के लिए डेंजरस होता है। वैसे तो प्रेग्नेंसी के दौरान पेट में हल्की ऐंठन होना आम बात है, लेकिन अगर तेज कॉन्ट्रैक्शन यानी संकुचन महसूस हो रहा है तो यह गंभीर समस्या हो सकती है। डिलीवरी डेट से काफी समय पहले बार-बार या पेनफुल कॉन्ट्रैक्शन होना प्रीमेच्योर लेबर का संकेत हो सकता है। इस बारे में तुरंत डॉक्टर को बताएं। दोस्तों, anaemia healthy red blood cells की सामान्य संख्या से कम होने पर होती है। महिलाओं में खून की कमी के पीछे सबसे बड़ा कारण एनीमिया है। प्रेग्नेंसी से संबंधित एनीमिया से पीड़ित महिलाएं थका हुआ और कमजोर महसूस करती है। ऐसे में आयरन और फोलिक एसिड सप्लीमेंट लेने में इससे मदद मिल सकती है। इसके अलावा डॉक्टर इस दौरान लगातार महिलाओं का ब्लड टेस्ट करवाते हैं। यूरिनरी ट्रैक्ट का इन्फेक्शन प्रेग्नेंसी में बहुत आम हो जाती है। ये यूटीआई इन्फेक्शन के कारण होता है। प्रेग्नेंसी के दौरान यूटीआई होना आम बात है। बेबी के बढ़ने पर ब्लैडर और यूरिनरी ट्रैक्ट पर दबाव पड़ने की वजह से बैक्टीरिया यूरिनरी ट्रैक्ट में ही रह जाता है, जिससे इन्फेक्शन पैदा होता है। प्रेग्नेंसी में यूट्रस का आकार बढ़ता है, जिससे यूरिनरी ट्रैक्ट और यूरिनरी ब्लैडर पर दबाव पड़ता है। प्रेग्नेंसी के दौरान यूरिन कम एसिडिक होता है और इसमें अधिक प्रोटीन, शुगर और हार्मोन्स होते हैं। ये कारण भी यूटीआई के जोखिम को बढ़ा देता है। यूटीआई के लक्षणों और संकेतों में पेशाब करते समय दर्द या जलन महसूस होना, झागदार पेशाब आना, कमर दर्द या पेल्विस में दर्द होना, बार-बार पेशाब आना, पेशाब करने की इच्छा होना, बुखार, नोजिया या उल्टी शामिल है। प्रेग्नेंसी से पहले और उसके दौरान हाई ब्लड प्रेशर की समस्या प्रेग्नेंट महिला को और उसके बच्चे को खतरे में डालता है। यह ऑब्स्टेट्रिक संबंधी कॉम्प्लिकेशंस जैसे कि प्रीक्लेम्सिया, प्लेसेंटल एबॉर्शंस और जेस्टेशनल डायबिटीज के लिए बढ़े हुए जोखिमों के साथ जुड़ा हुआ है। इन महिलाओं को डिलीवरी में कई परेशानियां हो सकती है, जैसे कि प्री टर्म डिलीवरी, एज के हिसाब से बेबी का छोटा होना और इन्फेंट डेथ होना। सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि प्रेग्नेंसी होने से पहले ब्लड प्रेशर की समस्याओं पर चर्चा करें, ताकि प्रेग्नेंसी से पहले आपके ब्लड प्रेशर का उचित उपचार और नियंत्रण हो सके।
प्रेग्नेंट होने से पहले एक महिला का वजन जितना ज़्यादा होता है, प्रेग्नेंसी के दौरान complication उतना ही अधिक जोखिम होता है, जिसमें प्रीक्लैम्पसिया, जीडीएम, स्टिल बर्थ और सिजेरियन डिलीवरी शामिल है। इसके अलावा वजन का कम होना भी प्रेग्नेंसी की परेशानियों को और बढ़ा सकता है। दोस्तों, प्रेग्नेंसी के दौरान डायबिटीज के टाइप के बारे में जानना बेहद जरूरी होता है। जेस्टेशनल डायबिटीज वो परेशानी है जो प्रेग्नेंसी में कई कॉम्प्लिकेशंस पैदा करता है। प्रेग्नेंसी के डायबिटीज का प्रारंभ अक्सर पांचवें महीने में होता है और यह कंडीशन डिलीवरी के बाद वापस नॉर्मल हो जाती है। जेस्टेशनल डायबिटीज तब होती है जब प्रेग्नेंसी के दौरान आपके खून में ग्लूकोज की मात्रा काफी ज्यादा हो जाती है। ब्लड में अत्यधिक शुगर होने से आपके और आपके बेबी के लिए समस्याएं उत्पन्न हो सकती है, इसलिए आपको प्रेग्नेंसी के दौरान अतिरिक्त देखभाल में रहना होगा। प्रेग्नेंसी के दिनों में हाथ, पैरों या अन्य अंगों में सूजन होना आम बात है, लेकिन अगर सूजन वाली जगह पर दर्द हो या उस पर रेडनेस और रैशेस आ जाए तो यह चिंता की बात हो सकती है। ब्लड क्लॉट के कारण ऐसा हो सकता है, इसलिए अपने स्किन पर बारीकी से नजर रखें। हाथ या पैर में पेनफुल सूजन आए तो डॉक्टर से तुरंत संपर्क करें। दोस्तों, प्रेग्नेंसी के लास्ट दो महीनों में चक्कर आना और आंखों से धुंधला दिखाई देना हो सकता है। अगर आपको फोकस करने में दिक्कत आ रही है या धुंधला दिखाई दे रहा है तो तुरंत डॉक्टर को बताएं। डायबिटीज से ग्रस्त प्रेग्नेंट वुमेन के लिए खासतौर पर यह दिक्कत हो सकती है। प्रेग्नेंसी के समय में वेजाइनल डिस्चार्ज होना सामान्य बात है, लेकिन पतला फ्लूइड निकलना खतरनाक हो सकता है। आमतौर पर यह पानी की थैली फटने का संकेत हो सकता है और ऐसा डिलीवरी डेट से कुछ दिन पहले होता है। ऐसी सिचुएशन में प्रेग्नेंसी पर गंभीर खतरा मंडरा सकता है। गर्भ में बेबी के आसपास एमनियोटिक फ्लूइड होता है जो बेबी को सुरक्षा प्रदान करता है। इसी एमनियोटिक फ्लूइड को पानी की थैली कहा जाता है। बेबी के विकास के लिए यह बहुत जरूरी होता है। यदि समय से पहले पानी की थैली फट जाए तो कोई गंभीर जटिलता पैदा हो सकती है। प्रेग्नेंसी के दौरान यह महत्वपूर्ण है कि एक महिला को हेल्दी और बैलेंस डाइट लेनी चाहिए और यह सलाह दी जाती है कि रोज जो भी भोजन वो करती हो उसे दिन में तीन बार लेने के बजाय छह बार में विभाजित करके खाएं। इसके अलावा उसे खूब पानी, ताजे फलों का रस, नारियल पानी, मिल्क शेक और अन्य हेल्दी ड्रिंक्स लेनी चाहिए। पर्याप्त नींद और प्रेग्नेंट महिला के लिए विशेष योग तकनीकों को आजमाने से ऐसी महिलाओं को काफी आराम मिल सकता है जो प्रेग्नेंसी के दौर से गुजर रही है। यदि प्रेग्नेंट वुमेन को प्रेग्नेंसी के दौरान कोई गंभीर समस्या होती है तो उसे तुरंत अपने डॉक्टर से सलाह लेनी चाहिए ताकि वह चिकित्सीय सहायता ले सके। निर्धारित दवाओं के अलावा दवाएं लेने से मां के गर्भ में पल रहे बच्चों पर प्रतिकूल प्रभाव पड़ सकता है और इससे बचना चाहिए। दोस्तों, उम्मीद करता हूं कि इस वीडियो में दी गई सारी इन्फॉर्मेशन आपको अच्छी लगी होगी और ये आपको समझ में भी आ गई होगी। दोस्तों, ऐसे ही नॉलेजेबल और इन्फॉर्मेटिव वीडियो के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और वीडियो के अपडेट के लिए बेल आइकन को जरूर प्रेस कर दें।